ट्रू लिउस एन एक्चू लिउस ये बहुत छोटी बात है पर बिगनर्स को बहुत परिशान करती है एक्चूली मेरे साथ भी यह हुआ था जब मैंने सबसे बढ़े कॉरियंडर को सिट से लगाया था कॉरियंडर जर्मीनिट हो गए इसके अंदर लिउस निकलना शुरू हो गए तो मैं परिशान हो गई कि अरे यह किस तरह के लिउस निकल क्या रहे है क्योंकि कॉरियंडर के लिउस था ऐसे होते नहीं फिर मैंने काफी सर्च किया उसके बाद मुझे पता चला कि यह इसके एक जब इसकी ग्रोट शुरू होगी तब इसके अंदर नए लिउस निकलना शुरू होगी वह होगी एक चुल लिउस अब एक चुल लिउस किसे बोलते हैं जब पोदा कोई भी सीड आपने लगाया है उसका पोदा जब बड़ा होगा और बड़ा होने के बाद एक चुल उसक को दिख रहा है उसके अंदर मेरी गुल्ड का पोता लगा हुआ है से उसी में भी जो नीचे दो लिव्ज आपको दिख रहे हैं वो सीट्स वाले लिव्ज है और जो दूसरे दो लिव्ज अभी जर्मिनीट होना शुरू हुए है उसके जो लिव्ज का शेप है वह एक्छल मे सबसे पहले फ्लावरिंग होगी और इसके बाद इसके अंदर सुटिंग होगी जैसे जी से मेरा आप अपके साथ इसके वीडियो करते रहूंगी अगर आपको मेरे ऐसे वीडियो अच्छे लगते हैं तो मुझे कमेंट कर के बताएं ताकि इस तरह की में वीडियो आपके लिए ला सकतें थेंक्यू फॉर वाचिंग हम मिलेंगे हमारे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई